बरसो बाद आर्टी ओफिस आना हुआ, दस प्रेनेट का काम था, एक गंड़ा जितना टाइम लग गया, अभी भी हम यहीं पर है, और फाइनली काम पूरा हो गया है रिनेवल का टाइम आ गया, एक दो बार तो ट्राफिक पोलिस ने मुझे पकड़ा भी था कि आप ऐसे ही जा रहे हैं, तो मैंने बोला कि रिनेवल में डाला हुआ है, ओनलाइन रिन्यू अगर करवाते हैं तो 200-300-400 इतना लगता है, एचंट थ्रू करवाते हैं तो उसका चा छाल करता है, जाके तो पुछ चाजिस नहीं है, जो फोटो कोपी लगते है, वो ही है, पर अगर ऑगर एंट्री के लिए अगर एजंट हायर करते हैं जैसे कि आईटी ओफिस के बार बहुत सारे एजंट रहते हैं लोगों की help के लिए भी रहते हैं, सबको नहीं आता है online तो agent help भी कर देते हैं, तो उसकी charges 900 लगता है और 900 charges एक middle class family के लिए बहुत ज्यादा रहता है पर सबको आता हम दो, क्या कर सकती है। अबे। आज 20 साल बाद फिर से यही RTO ओपिस में मैं आई हूँ वह पुरानी यादे ताजा हो गई। 20 साल पहले मैं इतना डरती थी कोई भी सर्विसमें मुझे जाना होता था या तो तो मज़े बैंक में जाना होता था, तो मुझे बहुत डर लगता था। वही आज ताजा हो गया कि एक दिन था कि मैं कितना डरती थी, किसी से बात करने में भी भी दर लगता में, और अगर ओफिस में ऐसे बोल दिया ना कि ये काम आपका नहीं होगा और ये पेपरवर्क कम है या तो यहां पे आपको ये जमा करवाना है तो मुझे है ना रोना सा आज बात कर रही हूँ पर आज की रेट में ऐसा नहीं होता है जो होगा देखा जाएगा कुछ भी हो ये तो छोटा सा काम था ड्राइविंग लाइसंस रिनिवल का काम था मेरा और हो भी गया अभी वैसे तो ओनलाइन ही हमने किया था एप्लिकेशन पर बेकलोग एंट्री के लिए हम यहां के पास है जरूरी तो नहीं है ना कि सब फाइनेंसल अच्छे होंगे स्ट्रोंग होंगे 900 परचेस करने से अच्छा है कि वो खुद कर ले या ओनलाइन कर ले पर सब को ओनलाइन भी नहीं आता है तो एजन्ट की हेल्प लेनी है उसरे लोगों की मैं बात कर रही हो कि जिसकी फाइ विक की सबजी तो आई जाएगे फ्रूट्स आजाएंगे दूद भी आ जाएगा तो ऐसे भी देखते हैं बजेट मेंटेन करते हैं जो वो एक एक रूपया देखते हैं इसी नहीं है ये सब कुछ पर खिर मेरा हो गया है जस अभी सब्मेट करने हम जा रहे हैं बाद में य बेठे थे वो मुझे समझ नहीं आया साइब प्रोसीजर होगी कपसे बेटिंग में बेठे तो कभी मुझे लगता है कि कोई भी गवर्मेंट का जो वर्क होता है ओफिस वर्क होता है वो एक दम इजी स्टेफ क्यों नहीं होता है कि कई ऐसे लोग भी यहां पे थे बेचार तो इसके लिए नंबर पर इसके लिए यह नंबर अई कुछ नहीं है कुछ पूछ कि आना पड़ता है और यहां पे एरो भी नहीं दिया गया है कि यहां पे फोटो कोपी की जो सोफ है उसका फोटो कोपी की सोफ है को ड्रिंग का है खाने पीने का है कैंटीन है इतना अच्छा केंपस है बहुत अच्छा केंपस है और बहुत अच्छा था पहले जैसा नहीं है कि चलता है और जैसे तैसे बोल दिया वैसा नहीं है अभी काफी अच्छा हो गया है और गवर्मेंट भी अच्छा काम कर रहे हैं पर आज एक लगा कि एरो भी होना चाहिए कोई कंपिउज नहीं हो और दस मिनिट का जो काम रहता है उसको एक घंटा लगता है टूंडते डूंडते जो इन्फोमेशन अगर इधर-उदर से हमें लेनी है उसके बजाए कई बोर्ड लगा है गुजरात में है तो गुजराती में बोर्ड लगा है हिंदी में लगा है या तो तो किसी को दिकत नहीं है